Hi everyone, welcome to Ability Creative YouTube channel तो हम आज आज आपको इस वीडियो मां बताएंगे कि यूज जावा स्क्रिप्ट को कैसे यूज करें हम अपने Google Ads में जिससे कि हम Google Ads को की बीडिंग को चेंज कर सकते हैं, वेकिन को चेंज कर सकते हैं और बहुत से चीज़ों को हम चेंज कर सकते हैं है गूग्ल एट्स के अग्रांस्मेंट में पहूं कि अगर आप अम जावास्क्रिप यूज करो गें किंफ ग्रीड करने में किसी कैमपेंश को बного будет 팀 Tamam में हम जावस्क्रिप्ट को यूज कर सकते हैं हम आज आपको जावस्क्रिप्ट को कैसे यूज करते हैं और जावस्क्रिप्ट को कहां कहां यूज करते हैं उसके बारे बताएंगे केंपेंज स्क्रिप्ट एक एड़्वांस फीचर से गूगल एड़्स में जिसे कि हम किसी कैंपेंड को एड़्वांस तरीके से एड़िड कर सकते हैं using script to make automation change Google Ads scripts let you make automated change in your Google Ads account using JavaScript code you can change bid, post and group and add keywords with written scripts directly instead of manually within your Google Ads account so JavaScript के feature को हम कैसे एड़ कर सकते हैं और किस function को use करना है कि जावास क्रिप्ट हम यहां पर इस Google Ads scripts से देख सकते हैं जैसे बिडिंग की scripts भी बताई गई है यह function उन्होंगा बजट की scripts बताई गई है म स्क्रिप्ट बताई गई है और से AWS !! जी सीप्स हैं तो सारी इसलेक्स की डिटेल है यहां से आप देख सकते हैं जिस को आप यूज करना चाहते हैं उसे उसे सकते हैं तो हम आपको स्क्रिप्ट की एक्टेशन से अड़का बतायंगे समांने में फिस्ट रों टूग्वलक eh एक्शन में इस्क्रिप्ट नाम का उप्शन होगा इसको आप क्लिक कर लेना क्लिक करने के बाद यहां पर ओल्ड एक्शन्स जो भी हमने क्षोप्ट से रिलेटर बिल्ड पर न्यू स्क्रिप्ट लेगेंगे यहां पर हम फंक्शन में में जब कर इसक्रिप्ट लिख सकते हैं जिस स्क्रिप्ट को यूज करना चाहते हैं क्वालिए का इंब करने सब्सक्किंव अजय को अधर करने के लिए का पिंपने की बढेड़ी स्टीरिजी बदलने के रिए अधर अगएto कर सकती है आ एकम से लेतेड़। बिलिठ बिलिठ बिलिक' और से गूर्ड़र से लिएट तो जिस तरीके से आप मैंज़ करना चाहते होु जाना चाहते हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो painters की video में इतना हि मिलते हैं नेक्स्ट वे जीडियो में